हम टीनएजर्स के साथ कैसे डील करें?
आपकी टीनेजर्स के साथ डील करने की उम्र निकल चुकी है।
See, uh,
देखिए, हर एज एक समस्या है। नहीं नहीं, मैं युगों की बात कर रहा हूँ।
no, no,
स्टोन एज एक समस्या थी, आयरन एज एक समस्या थी, ब्रॉन्ज एज एक समस्या है, कंप्यूटर एज गंभीर समस्या है,
isn't it so? Middle age.
Middle age गंभीर समस्या थी, मॉडर्न एज जबरदस्त समस्या है, टीन एज एक और समस्या है।
Uh,
मुझे आशा है कि आपकी नॉर्मल बर्थ हुई थी। हम्म? आप नॉर्मल पैदा हुई थी? अगर आप नॉर्मल पैदा हुए थे तो आप ऐसे पैदा हुए थे और धीरे धीरे बड़े हुए। कोई आपकी उम्र गिनता गया और आप भी थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन की उम्र से गुजरे, जिसे आप टीन कह रहे हैं। ये बस विकास का एक चरण है, जैसे नवजात शिशु, जैसे बचपन, जैसे किशोरावस्था, अधेड़ अवस्था, बुढ़ापा वगैरह। हम इसे हिस्सों में बांटने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन असल में ये शरीर की भौतिक यात्रा है। मुझे अपने जीवन के एक पहलू के बारे में बताइए जो समस्या न हो।
some are suffering,
कुछ को नवजात बच्चों वाली समस्याएँ हैं,
some are suffering <laughs> toddler problems.
कुछ को बचपन वाली समस्याएँ हैं, कुछ को टीनेज वाली समस्याएँ हैं, कुछ मिडिल एज की समस्याओं से गुजर रहे हैं, कुछ ओल्ड एज की समस्याओं से गुजर रहे हैं, कुछ सारी समस्याओं से परे चले गए।
Yes? If you…
अगर आप इस संदर्भ में इसे देखते हैं तो जीवन का हर दौर एक समस्या है, तब मौत ही एकमात्र हल है। अगर आप जीवन के हर पहलू को समस्या की तरह देखते हैं तो हल क्या है? मौत ही एकमात्र हल है।
Now, the moment
जैसे ही आप जीवन के हर दौर को एक समस्या मान लेते हैं, आप अनजाने में मौत की चाहत करने लगते हैं। ये जान लीजिए, खुद के लिए और अपने आसपास के लोगों के लिए। आपको नहीं मालूम, लेकिन आप अपने मन में एक ऐसा माहौल पैदा कर रहे हैं जहाँ इस सबसे आजाद होना ही समाधान है।
आप यहाँ जीवन का अनुभव करने आए थे।
Instead of calling,
इसे जीवन के अलग अलग पहलू कहने के बजाय आप इसे अलग अलग समस्याओं का नाम दे रहे हैं। अगर आप मरते हैं तो आपको अंतिम संस्कार की समस्या भी होगी, क्योंकि मुंबई में अंतिम संस्कार कराना भी आसान नहीं है। अब यह सम्मान के साथ नहीं होता, है ना?
yes?
अब चार लोग आपकी अर्थी को कंधा नहीं देते, आपका परिवार और सारे मित्र ड्रम के साथ आपके पीछे नहीं चलते। बूम, पी पी पी, ट्रैफ़िक में फंसे हुए, मरने के बाद भी आप ट्रैफ़िक में फंस जाते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप इसे समझें। आपके जीवन में कई तरह की परिस्थितियाँ होती हैं। वो बस परिस्थितियाँ हैं। उनमें से कुछ को आप संभालना जानते हैं, कुछ को संभालना अभी आपको सीखना है। आप जिसे संभालना नहीं जानते, आप उसे समस्या कहने लगते हैं। जिस पल आप किसी चीज़ को समस्या कहते हैं, जिस पल आप किसी परिस्थिति को, वो एक साधारण परिस्थिति है,
Because you have
लेकिन चूँकि आपने अभी तक उस परिस्थिति को संभालना नहीं सीखा, आप उसे समस्या कह देते हैं। जिस पल आप उसे समस्या कहते हैं, बुरा अनुभव उसका स्वाभाविक नतीजा होता है। आपके बच्चे बड़े हो रहे हैं, ये खुशी का पल होना चाहिए। हाँ, टीनेजर यानी वो तेजी से बड़े हो रहे हैं। हाँ, या दूसरे शब्दों में बदकिस्मती से वो आपके जैसे बनना शुरू हो गए और आप परेशान हैं क्योंकि आप देख सकते हैं कि वो आप जैसे बन रहे हैं। मैं समझ सकता हूँ। नहीं सद्गुरु, समस्या ये नहीं है, वो तो कुछ और ही बनने लगे हैं। अब तो वो मेरे बच्चों जैसे दिखते भी नहीं।
They don't even look like my children anymore. We have,
हमने बदकिस्मती से
we have un…
जीवन की असहाय अवस्थाओं की बहुत बड़ाई की है। जब आप नवजात अवस्था और बचपन कहते हैं
What you're talking about is,
तो आप जीवन के एक ऐसे दौर की बात कर रहे होते हैं जब हम काफी असहाय होते हैं।
without outside help,
हम बाहरी मदद के बिना जी भी नहीं सकते। हमने उसकी बहुत बड़ाई की है। यहाँ तक कि तथाकथित आध्यात्मिक गुरु भी यह कह रहे हैं कि मैं एक बच्चा हूँ। मैं किसी ऐसे एडल्ट से नहीं मिलना चाहता जो एक बच्चा है। यह कहने का यही मतलब हुआ कि मैं मंदबुद्धि हूँ।
if you're
अगर आप जीवन भर एक छह साल के बच्चे के शरीर में अटके रह जाएँ, तो आपको बौना कहा जाता है, है ना? मैं खराब शब्दों का इस्तेमाल कर रहा हूँ। यह शब्द शालीनता के हिसाब से ठीक नहीं है, ठीक है? आपको लंबाई की कमी है।
Vertical impairment has happened, you know. If you are stuck in the…
अगर आप छह साल के बच्चे के दिमाग में अटक गए हैं तो आप मंदबुद्धि हैं। नहीं, क्या कहते हैं?
What? Huh?
तो आप अलग क्षमता वाले कहलाएँगे। यह शालीन शब्द है, ठीक है, हम ऐसी हालत वाले लोगों का अपमान नहीं करना चाहते, हम इसकी कद्र करते हैं, लेकिन
If you are…
अगर आप हमारे जीवन में असहाय दौर की उस अवस्था की बड़ाई करते हैं, जैसे कि बचपन, जहाँ हम किसी दूसरे की मदद के बिना ज़िंदा नहीं रह सकते, अगर आप उसकी बड़ाई करते हैं तो आप हमेशा वैसे ही रह जाएँगे, और यही हुआ है। मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता। इसे आप लव अफेयर मत समझिए। ये तो बस ये हुआ कि मैं बैसाखी के बिना नहीं चल सकता। मैं जैसा हूँ ठीक हूँ, पर फिर भी मैं तुमको अपने साथ शामिल करने और अपने जीवन को तुम्हारे साथ जोड़ने के लिए तैयार हूँ, ये कहने के बहुत मायने हैं। मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता, कहने के कोई मायने नहीं है।
I can
मैं किसी का ध्यान मिले बगैर भी रह सकता हूँ, मगर अभी यहाँ जो भी है उसके साथ मैं पूरी भागीदारी के साथ शरीक होने को तैयार हूँ। इस बात की कीमत है।
because you're…
चूँकि आप अपने जीवन के असहाय दौर का गुणगान कर रहे हैं। जब आप छोटे बच्चे थे तो आप खुद से पेशाब भी नहीं कर पाते थे, कोई आपको लेकर जाता था। मैं एक बच्चे की तरह हूँ, यानी मुझे डायपर्स की तलाश है। प्लीज़ उनको एक दे दीजिए। नहीं, अब इस टीनेज के साथ हो ये रहा है कि आप अपने बच्चे के एक असहाय प्राणी होने के आदी हो गए हैं। अब अगर वो खुद अपने पैरों पर खड़ा हो रहा है, आपको ये अच्छा नहीं लगता। आप उसे छोटा बनाना चाहते हैं ताकि आप बू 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 मेरा बू बू।
What you need is a
आपको खेलने के लिए एक खिलौना या एक गुड़िया चाहिए, या शायद एक कुत्ता। एक पति पत्नी आपस में यह तय नहीं कर पा रहे थे कि उनके घर में संतान होनी चाहिए या नहीं। पति पत्नी के बीच बहस ये थी कि पति बच्चे चाहता था और पत्नी का कहना था कि इसके बजाय हम कुत्ता पाल सकते हैं। चूँकि वो खुद से तय नहीं कर पाए, वो एक मैरिज काउंसलर के पास गए। उन्होंने कहा, हम तय नहीं कर पा रहे हैं कि बच्चे पैदा करें या एक कुत्ता पाल लें, हमें क्या करना चाहिए? तो काउंसलर ने कहा, आपको बस ये तय करना है कि आप अपने कारपेट खराब करना चाहते हैं या अपनी जिंदगी।
So, you must understand.
तो आपको यह समझना चाहिए, अगर आपका जीवन एक कंक्रीट का ब्लॉक है, जब मैं कंक्रीट का ब्लॉक कहता हूँ, इसकी बिल्कुल स्पष्ट सीमाएँ होती हैं। मैं ऐसा ही हूँ, जैसा कि अनुपम खेर अभी कह रहे थे। आजकल एक छोटा बच्चा भी कहता है, मैं तो ऐसा ही हूँ, यानी मैं कंक्रीट का ब्लॉक बन गया हूँ। चूँकि मेरे पास कुछ बेवकूफाना जानकारी आ गई है और उसके आधार पर मैंने खुद को परिभाषित कर लिया है कि मैं क्या हूँ, तो एक बार जब मैंने मैं कौन हूँ की कंक्रीट ब्लॉक जैसी परिभाषा बना ली, अगर दो कंक्रीट ब्लॉक आपस में पूरे जुनून से मिलेंगे तो क्या होगा? अगर आपकी सीमाएँ लचीली या हल्की हैं, तब अगर दो इंसान पूरे जुनून से मिलते हैं तो ये एक शानदार मिलन होगा। वरना जब दो कंक्रीट ब्लॉक टकराते हैं तो क्या होता है आपको पता है? घर्षण। घर्षण होता है और उनमें से एक या दोनों कंक्रीट ब्लॉक टूट जाते हैं।
So,
तो एक बार जब आप कंक्रीट के ब्लॉक बन जाते हैं, तब आपको और ज्यादा कंक्रीट ब्लॉक नहीं पैदा करने चाहिए, क्योंकि आप किसी दूसरे जीवन को अपने हिस्से की तरह शामिल करने के नाकाबिल हैं, क्योंकि आपने खुद के बारे में बड़ी सख्त सीमाएँ बना रखी हैं। अगर आप मुझसे पूछें तो आपको शादी भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि दो कंक्रीट ब्लॉक्स एक साथ मिलकर एक मकान बना लें, लेकिन इससे घर नहीं बनेगा। कंक्रीट ब्लॉक मिलकर मकान बना लेंगे, है ना? उससे ज्यादा खूबसूरत कुछ नहीं बनेगा। मुंबई में पहले ही बहुत मकान है, हमें और बनाने की जरूरत नहीं है। तो बच्चे जब वो पैदा होते हैं, जब वो असहाय होते हैं और हर चीज के लिए आपकी ओर ताकते हैं, तो आपको लगता है कि आपके बच्चे जादुई हैं, क्योंकि वो असहाय हैं। अगर बच्चा पैदा होते ही आपके सामने खड़ा हो जाए और कहे, अरे कौन हो तुम, आपको ये बच्चा पसंद नहीं आएगा। लेकिन ये सवाल पूछने में उसे 14-15 साल लग जाते हैं। असल में एक टीनेजर बस इतना ही पूछ रहा है, आखिर तुम हो कौन?
so,
तो अगर आप आए हुए उस नए जीवन के लिए कुछ बनना चाहते हैं,
You must not…
तो आपकी खुद की तय सीमाएँ नहीं होनी चाहिए। जैसे कि जब बच्चा छोटा था, जब वो रेंगता था तो आप भी उसके साथ रेंगते थे। अब आपका टीनेजर झूमना चाहता है तो आपको भी उसके साथ झूमना चाहिए। नहीं, आप अभी भी उसके साथ रेंगना चाहते हैं। वो इंटरेस्टेड नहीं है। वो आपसे पूछने लगा है।
Parents are looking rich,
टीनएजर्स की नज़रों में माता पिता बेतुके लगते हैं।
yes or no?
क्या आपकी नज़रों में आपके माता पिता बेतुके नहीं लगे? बारह के होने तक अगर आप खुद बूढ़े ना हो गए हो तो। अगर आप जवानी और जोश से भरपूर थे तो आपको माता पिता बेतुके लगते थे, क्योंकि वो सोचते थे कि आप भी रेंग रहे हैं और आपके साथ चू चू मुमू पुपू करने की ज़रूरत है।
To you <laughs>
हर दिन आपके भीतर जीवन बदल रहा है, क्योंकि आप तेज़ी से बड़े हो रहे हैं और आपके आसपास के मूर्ख ये बात नहीं समझ पा रहे हैं, वो चाहे जो भी हों। आमतौर पर दादा दादी माता पिता की तुलना में ज़्यादा प्यार करने वाले होते हैं, क्योंकि वो दूर खड़े होकर काफ़ी कुछ देख पाते हैं।
You know, a little far away look.
क्योंकि टीनेज का मतलब है कि हार्मोन्स का जहर धीरे धीरे आपके ऊपर हावी हो रहा है। बुढ़ापे का मतलब है कि आप उससे छुटकारा पा रहे हैं। तो वो इस बात को समझते हैं। आप में से जो लोग बीच की उम्र में हैं, आपको कोई सुराग ही नहीं होता कि आप हैं कहाँ। ऐतिहासिक रूप से भी मिडिल एजर्स दिमाग की कंफ्यूज्ड हालत के प्रतीक होते हैं। तो अपने टीनेजर्स के साथ डील मत कीजिए।
Please, uh,
आप खुद को उनके द्वारा डील किए जाने के लिए उपलब्ध रखिए। उनको हर चीज की ज़िम्मेदारी सौंप दीजिए। एक महीना, मैं आपसे कह रहा हूँ, आप एक महीने के लिए अपनी मासिक आमदनी उनके हाथ में सौंपने की हिम्मत कीजिए और कहिए कि वो घर चलाएँ। उन्हें ज़िम्मेदारी दे दीजिए। आप देखेंगे कि उनमें नाटकीय बदलाव आ जाएगा। क्योंकि आपको समझना चाहिए कि मैं एक टेलीफोनिक पिता रहा हूँ।
a telephonic father, okay? <laughs> From the age of…
साढ़े तीन महीने की उम्र से मेरी बेटी मेरे साथ घूमती रही है, कार में अकेले। हमने ईशा फाउंडेशन को मारुति 800 में हज़ारों मील की यात्रा करते हुए बनाया है। एक साल में या असल में चौदह महीने के भीतर मैंने अपनी मारुति को एक लाख पैंतीस हज़ार किलोमीटर चलाया था।
Okay <laughs>
तो वो साढ़े तीन महीने की थी। एक हाथ आगे वाली सीट पर बेल्ट में बंधी बच्ची पर होता था और मेरा दायां पैर नजाकत से पेश नहीं आता।
Boom.
तो वो चार साल की उम्र तक कार में ही पली बड़ी। मैंने सोचा था कि मैं उसे कभी स्कूल नहीं भेजूँगा क्योंकि हमारा बड़ा गहरा नाता था और उसमें बहुत समझ थी। क्योंकि उसने सड़कें देखी हैं, उसने लोग देखे हैं, वो हर तरह के परिवारों में रह चुकी है। मुझे स्कूल भेजकर उसे खराब नहीं करना था। लेकिन आप जानते हैं, वो एज ग्रुप, वो संग साथ, जब तक कि आपके पास घर में बच्चों की पूरी क्रिकेट टीम ना हो, बस एक बच्चे को अकेला रखना ठीक नहीं है, वरना वो कम उम्र में ही बहुत बूढ़े हो जाएँगे। तो उसके बाद मैंने उसे स्कूल भेज दिया। इसके बाद वो लगातार एक हॉस्टल के बाद दूसरे हॉस्टल में जाती रही, लेकिन हमारे बीच बहुत सक्रिय संपर्क कायम रहा। इसके लिए सेल फोन्स का शुक्रिया करना होगा। पहले काले वाले फ़ोन होते थे।
I would stop somewhere on the highway because I…
मैं हाईवे पर कहीं भी रुक जाता था क्योंकि स्कूल में ख़ास समय पर ही आप उससे बात कर सकते हैं। स्कूल में ये फ़ोन टाइम सिर्फ एक घंटे का है। तो मैं हाईवे पर कहीं पर हूँ और फिर वो काला फ़ोन खोजकर उस एक घंटे के दौरान मैं उसके साथ बात कर रहा हूँ। उसकी तरफ सारे बच्चे बाहर से उस पर चीख रहे हैं और इधर बूथ के बाहर सारे लोग दरवाज़ा पीट रहे हैं।
So,
मेरे साथ हमेशा ये होता था।
at that time,
मैं हाईवे पर गाड़ी चला रहा हूँ और मुझे कई सारी फ़ोन कॉल्स करनी होती थी, लोकल, इंटरनेशनल, हर तरह की। तो मैं उतरकर पहले फ़ोन बूथ वाले आदमी के पास जाता और उसे पाँच हज़ार रुपये दे देता था। वो हैरान रह जाता था। मैं कहता, इसे अपने हाथ में रखो।
deposit.
और फिर मैं फ़ोन बूथ में चला जाता और अब मैं उसके लिए कीमती ग्राहक हूँ। दूसरे लोग आते थे और वो तीन मिनट वाली बात करना चाहते थे और वो सब लाइन लगाए खड़े रहते और मुझे देखकर तरह तरह के मुंह बनाते। लेकिन वो बूथ वाला कहता, नहीं, उनको तंग मत करो, क्योंकि पांच हजार रुपए हाथ में थे और मैं इंटरनेशनल और हर तरह की कॉल्स करता था क्योंकि उस समय सेलफोन नहीं होते थे। तो मैं समय निकालकर बात कर लेता था और उसके बाद वो कॉलेज गई और फिर उसने जो कुछ भी पढ़ा या सीखा,
Always on phone and uh, we've kept a very active engagement and
हमेशा फ़ोन पर ही हमने बहुत सक्रिय संपर्क कायम रखा है और हम वाकई कभी घर पर नहीं रहे। अगर वो छुट्टियों में आती तो हम अगले ही दिन कहीं निकल पड़ते, कहीं कहीं कहीं, लेकिन घर पर कभी नहीं होते थे। लेकिन मैंने उसके साथ ज़्यादातर फ़ोन पर एक बहुत सक्रिय रिश्ता कायम रखा।
largely on the phone <laughs> thanks to all.
Telephone की वेव्स जो चलती रहती हैं उनका धन्यवाद। तो ये कितना सक्रिय संबंध था। मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जब भी मैं देखता हूं कि हर बच्चे में खास बुद्धिमत्ता होती है, मैं उसे खास बच्ची जैसा जताने की कोशिश नहीं कर रहा हूं, नहीं, वो बस सामान्य है, लेकिन उसका पालन पोषण निश्चय ही एक खास तरह से हुआ है। अगर वो घर आती है या अगर मेरे साथ होती है तो मैं अपने सारे अहम फैसले उसके हाथ में छोड़ देता हूं। वो सिर्फ पाँच छह साल की थी।
मैं लोगों की समस्याएँ, फाउंडेशन के मुद्दे, एडमिनिस्ट्रेशन मैं उसे दे देता था। वो अपने ही अनोखे समाधान पेश करती थी। लेकिन दस में से पाँच बार वो कुछ ना कुछ ज़बरदस्त हल सुलझाती थी। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं उसे कोई विशेष प्रतिभा वाली बच्ची नहीं जता रहा हूँ। बात बस इतनी है कि ज़्यादातर लोग बच्चे की बुद्धि को कभी वो मौका नहीं देते, क्योंकि वो बच्चे के साथ बू बू बू, डू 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 करना चाहते हैं। मैंने उसके लिए कभी खिलौने नहीं खरीदे। अगर वो खेलना चाहती थी तो मैं उसे बाहर जंगल में घुमाने ले जाता, उसे पेड़ पर बिठा देता था। उसने पेड़ पर चढ़ना सीखा और वो सारी चीज़ें। उसे कभी भी खिलौने खरीद कर नहीं दिए। कभी किसी ने गिफ्ट किए होंगे, लेकिन उसकी उनमें कभी रुचि नहीं रही, क्योंकि ज़्यादा रोमांचक चीज़ें मौजूद थी। मैं उसके लिए सांप पकड़ता था, बगीचे की छिपकलियाँ पकड़ता था। ज़्यादा रोमांचक चीज़ें।
Live things to play with <laughs> You…
अगर आप अपने बच्चे के लिए वाकई कुछ करना चाहते हैं तो उन्हें विस्तार पाने का मौका दीजिए, क्योंकि वो बस इतना ही करने की कोशिश कर रहे हैं। केवल उनका शरीर ही नहीं बढ़ रहा है, उनमें एक इंसान होने की संभावना भी विकसित हो रही है। आपको उन्हें विस्तार करने देना चाहिए। इसके बजाय आप ये कोशिश कर रहे हैं कि उन्हें कैसे सिकोड़ा जाए, तब आपको बहुत बड़ी समस्या होगी। अगर आपके लड़के हैं तो आपको एक तरह की समस्या होगी। अगर आपकी लड़कियाँ हैं तो आपको दूसरी तरह की समस्या होगी। अगर आप रोक लगाने की कोशिश करते हैं, आपको लगता है कि रोक लगाना जीवन को नियंत्रित करने का अच्छा तरीका है। नहीं, ज़िम्मेदारी उन्हें रास्ते पर ले आएगी। आप उन्हें अपना पैसा सौंप दीजिए और कहिए, इस महीने तुम छुट्टी पर हो, तुम इसे संभालो, तुम जैसा चाहो। आपको डर है, कहीं उसने सारा पैसा उड़ा दिया तो क्या होगा? अगर वो उड़ाता है तो जो आपके साथ होगा वही उसके साथ भी होगा। उसे एक महीने तक झेलने दीजिए। आप कुछ पैसा रिजर्व में रख सकते हैं, लेकिन वो जान जाएगा कि अगर वो सब कुछ उड़ा देता है तो सुबह नाश्ता नहीं बन पाएगा। और उसे ये झेलने दीजिए, दिक्कत क्या है? वो सीखेगा कि ज़िंदगी किस तरह चलती है। एक सुरक्षित और संभले माहौल में सीखना कल सुबह सड़क पर सबक मिलने से बेहतर है, है ना? और सबसे बढ़कर, सबसे पहले इस सोच को छोड़ दीजिए कि आपका बच्चा आपकी संपत्ति है। अगर आप सोचते हैं कि यह बच्चा आपकी संपत्ति है, तो टीनेज में कदम रखते समय वो आपको बता रहा है कि मैं आपकी जायदाद नहीं हूँ। वो आपको यही बता रहा है और आप हजम नहीं कर पा रहे हैं। एक दूसरा जीवन आपकी संपत्ति नहीं है। अगर एक दूसरे जीवन ने आपके साथ होना चुना है तो उसका आनंद लीजिए। ये एक बहुत बड़ी बात है।
चाहे वो आपका पति हो या आपकी पत्नी या आपके बच्चे, वो आपकी संपत्ति नहीं है। आप किसी भी मायने में उनके मालिक नहीं हैं। अगर अभी नहीं तो आप इसे तब समझेंगे जब आप मरेंगे या जब वो मरेंगे। वो आपकी जायदाद नहीं है। एक और जीवन ने आपके ज़रिए दुनिया में आना या आपके साथ होना चुना है, उसका आनंद लीजिए। ये मत सोचिए कि आप उस जीवन के मालिक हैं, आप नहीं हैं। अगर आप सोचते हैं कि आप उस जीवन के मालिक हैं, एक टीनेजर अपनी बात रखना शुरू कर रहा है कि आप मेरे मालिक नहीं हैं, वो बस आपको यही बता रहा है, अपनी ही भाषा में, है कि नहीं? वो बस आपको बता रहे हैं कि आप मेरे मालिक नहीं हैं।
But
लेकिन क्या आपको लगता है कि एक दूसरे इंसान की तरह वो शामिल नहीं किया जाना चाहते? वो निश्चित रूप से शामिल किया जाना चाहते हैं। तो टीनेज का मतलब है इसमें कई चीजें हैं, क्योंकि एक चीज तो ये कि आपके हार्मोन्स ने आपकी बुद्धि को हर लिया है, तो इससे कुछ चीजें हो रही हैं। अचानक दुनिया पहले जैसी नहीं लगती। आपके पड़ोस की कोई छोटी दुबली सी लड़की, आपका उससे कोई लेन देन नहीं था, अचानक उसके शरीर पर छोटे छोटे उभार आ गए और आपकी केमिस्ट्री जहरीली हो गई।
chemistry is poisoned.
आपने उसे देखा और अचानक ये नई दुनिया हो जाती है। सारी दुनिया अलग दिखती है। जो पहले बस लोग हुआ करते थे, वो अचानक आदमी और औरत बन जाते हैं। ये कोई छोटा बदलाव नहीं है। जो पहले केवल लोग थे, वो अचानक कुछ और कुछ और बन जाते हैं। अचानक आपकी रुचि सिर्फ आधी मानव जाति में होती है। ये एक जबरदस्त बदलाव है। आप देखेंगे कि लड़के अपनी माओ को भी सीधे नहीं देखते, क्योंकि वो अभी भी शरीर के अंगों से अपनी नजर नहीं हटा पा रहे हैं। आपको समझना चाहिए कि ये उसके लिए नया है और वो इससे समझौता करने की कोशिश कर रहा है।
Trying to come to terms with it.
अगर आप अच्छे दोस्त होते, अगर उन्हें कोई समस्या होती, अगर वो संघर्ष कर रहे होते, तो वो आपसे बात करते, क्योंकि ज्यादातर माता-पिता घटिया दोस्त होते, तो वो दूसरे दोस्त बना लेते हैं और वो दोस्त अपनी ही अजीब सलाहें देते हैं, क्योंकि वो भी इसी हालत में होते हैं। बेहतर तो ये होगा कि अगर आपके बच्चे को कोई समस्या है तो वो आपके पास आए, है ना? हाँ, लेकिन अगर आप बॉस की तरह पेश आते हैं तो वो आपके पास नहीं आएंगे। अगर आप उनके जीवन पर अपना स्वामित्व जताते हैं तो वो आपके पास नहीं आएंगे। अगर आप बड़े खराब माता या पिता हैं तो वो आपके पास नहीं आएंगे। वो आपके पास तभी आएंगे जब आप एक अच्छे दोस्त होंगे, क्योंकि जब उन्हें कोई समस्या होती है तो यह स्वाभाविक है कि वो दोस्त से जाकर सलाह लें। तो बच्चे की छोटी उम्र से ही यह सुनिश्चित कीजिए कि आप उनके सबसे अच्छे दोस्त हैं।
जब तक वो 18-20 के नहीं हो जाते, आप उनके सबसे अच्छे दोस्त हैं। रिश्ते को वैसा बनाइए और यह आपको कमाना होगा। यह आसमान से नहीं टपकेगा क्योंकि आपने उन्हें जन्म दिया। उनको जन्म देने से आपको माता पिता की पदवी मिल गई है, लेकिन आपको दोस्त की पदवी नहीं मिलेगी। इसे हर दिन अपने जिम्मेदार बर्ताव से कमाना होगा। मैं बहुत सख्त नहीं होना चाहता, हम आपको यहीं छोड़ देते हैं।